बुल्डोजर आक्षन की देश बर में संगीन अफ्रादों में शामिल आरोपियों के खिलाव बुल्डोजर आक्षन पर सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट ने बुल्डोजर आक्षन पर सवाल उठाए हैं अपराधियों में बुल्डोजर का खौफ कुछ इसकदर है कि वो अपराध से तौबा कर रखी हैं. लेकिन अब शायद बुल्डोजर पर सुप्रीम ब्रेक लग सकता है. तीन राजियों में बुल्डोजर एक्शन के मामले में सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई. जमियत उलेमा एहिंद की आचिका पर सुनवाई करते हुई कोट ने बुल्डोजर की कारवाई पर सवाल उठाया है. सुप्रीम कोट ने कहा कि महज आरूपी होने पर किसी की खिलाफ बुल्डोजर एक्शन कैसे किया जा सकता है. कोट इस मामले पर अब 17 सितंबर को सुनवाई करेगा. यह अवैद निर्माण को बचाने के पक्ष में नहीं है. लड़के की गलती के चलते पिता का घर गिरा देना सही नहीं है. महज आरूपी होने पर किसी के खिलाफ बुल्डोजर एक्शन कैसे किया जा सकता है. बुल्डोजर एक्शन के खिलाफ सुप्रीम कोट में याचिकर डाली थी. जमयत ने अपनी इस याचिका में अल्पसंख्यक समुदाय को निशाना बनाने का आरोप लगाया. बुल्डोजर के मामले में आज सुप्रीम कोट में एहम सुनवाई हुई. मामले के सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोट में आज एहम टिपड़ी करते हुई ये कहा कि बुल्डोजर की कारवाई से किसी का घर गिराना उचित नहीं. हाला कि इस पुरे मामले में सुप्रीम कोट में जम्यत उलेमाई हिंद की तरफ से याचिका दाखिल करके उत्तर परदेश, मद्रपरदेश और राजस्थान में बुल्डोजर की कारवाई का काड़ा विरोद किया गया. और ये कहा गया कि एक बिसेश समुदाई कोट टारगेट बना कर ही ये कारवाई की जाती है. हाला कि उत्तर परदेश सरकार की तरफ से पेश, वकील और सॉलिसिटर जनरल तुसार मेहता ने इस दलील का विरोद किया. उन्होंने कहा कि राज सरकारों के द्वारा बनाए गए नियमों के मताबिक ही बुल्डोजर की कारवाई की जाती है. सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल ने कोट को बताया कि सिर्फ मुनिसिपल कानून में ही बुल्डोजर एक्शन का प्रावधान है. कोट ने कहा है कि क्या आपराधिक कानून के तहट किसी आरोपे के खिलाफ बुल्डोजर एक्शन लिया रह सकता है इस पर जवाब देने के लिए SG ने कोट से वक्त मांगा लिसके बाद बैंच ने कहा कि वो मामले के सुनवाई अगले सुमवार को करेंगी हमारी अप्लिकेशन पर सुनवाई करने के बाद सुप्रीम कोट को लगा कि यहाँ डिव प्रेसेस आफ ला नहीं फॉलो हो रहा है जहां भी कोई क्रिमिनल केस में इन्वाल होता है अगले दिन उनका घर गिरा दिया जाता है तो इसी विषय पे जो 17 तारिक को फर्दर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोट ने रखा है और दोनों पार्टी से सजेशन मांगा है कि इलीगल कंस्ट्रक्शन उसको इंक्रोच्मेंट को रिमू करने के लिए आप क्या है कैसे एक्षन लेंगे तो उसके लिए सब लोगों से से सेजेशन मांगा है और 17 तारिक को फर्दर सुनवाई करने के लिए मैटर रखा है यूपी में अपराध्यों के खिलाफ हो रहे बुल्डोजर एक्षन का समाजवादी पार्टी लगतार विरूत करती रही सुप्रेम कोड की टिपनी के बाद एसपी ने बुल्डोजर के खिलाफ आवाज और बुलंद करती है जिनसे आपकी राजिती सिट नहीं हो रही है आप उनका मकान उनका उनके घरद्वार उनका फैक्ट्री आप बरबाद कर रहे है जमियत नहीं आचिका में केंद्र सरकार और राजियों को पक्षकार बनाया कहा गया कि आरोपितों के खिलाफ वाजब कानूनी कारवाय के बजाए उनके घरों को बुल्डोजर से ढाया जा रहा है पूरे मामले को हम देखने के लिए एक गाइडलाइन बनाएंगे और इस गाइडलाइन को लेकर उन्होंने तमाम राज सरकारों से सुझाओ मांगा है तमाम पक्षकारों से सुझाओ मांगा है जिस पर अब 17 सितंबर को दोबारा सुनवाई की जाएगी सुप्रीम कोट ने आज मामले की सुनवाई के दौरान बड़ी टिपड़ी करते वह ये कहा कि भले ही कोई आरोपी हो भले ही कोई दोसी क्यों ना हो लेकिन उसको मकान गिराना उचित नहीं है वीडियो जनलिट्स हो में इनके साथ सुसीर पांडे